वैसे तो रोज ही हम तुलसी जी की पूजा करते हैं, पर तुलसी दिवस के दिन तुलसी जी की पूजा करने का विशेष महत्व है और इस दिन तुलसी जी की पूजा करने से अत्यधिक लाभ की प्राप्ति होती है। Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आप सभी को तुलसी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि तुलसी पूजन की जो परंपरा है वो पौराणिक काल से चली आ रही है, परंतु तुलसी दिवस जो है वो पौराणिक काल से नहीं मनाया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई, किसने की, तुलसी जी की पूजा करने से क्या लाभ होते हैं और तुलसी जी आपके घर में अगर सूखने लगे तो वो किस चीज़ का प्रतीक होता है, हरी भरी तुलसी किस चीज़ का प्रतीक होता है, ये सभी बातें आज जो है मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि हिंदू धर्म में तुलसी जी के पूजन की जो परंपरा है वो पौराणिक काल से चली आ रही है और पिछले कुछ सालों से हमने देखा है कि तुलसी दिवस जो है वो मनाया जाने लगा है, वो भी 25 दिसंबर के दिन। ऐसा माना जाता है कि एक दिन तुलसी पूजा और तुलसी का दान कन्यादान के बराबर, पुण्य के बराबर जो है वो माना गया है। तो मैं सबसे पहले बात कर लेता हूं कि तुलसी जो दिवस है उसकी शुरुआत कब से हुई। तो आपको बता देता हूं कि तुलसी दिवस की जो शुरुआत है वो 2014 में कई मंत्रियों और संतों के द्वारा तुलसी के महत्व को बताने के लिए ये निर्धारित किया गया कि 25 दिसंबर को हर साल तुलसी दिवस जो है वो मनाया जाएगा। और इसकी शुरुआत में जो केंद्रीय मंत्री है गिरिराज सिंह, उन्होंने इसकी जो है वो शुरुआत की थी। तो अब मैं आपको तुलसी पूजन के जो लाभ हैं वो बताने जा रहा हूँ। देखिए, मान्यताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि अगर आप कोई भी मंत्र का जाप तुलसी जी के पास खड़ा होकर करते हैं तो ऐसे में उस मंत्र का जो लाभ है वो कई गुना बढ़ जाता है।
तुलसी पूजन से बुरे विचारों का नाश होता है। भूत, प्रेत, राक्षस तुलसी के पौधे से देखा गया है कि दूर रहते हैं। पद्म पुराण के अनुसार तुलसी के पत्ते से टपकते जल को सिर पर लगाने मात्र से ही गंगा स्नान करने और दस गोदान करने का जो लाभ है वो आपको प्राप्त होता है। तुलसी पूजन से सभी रोग नष्ट होते हैं और अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। तुलसी पूजन और तुलसी रोपण से पाप भी नष्ट हो जाते हैं। ऐसा माना जाता है कुछ पारंपरिक पौराणिक कथाओं के अनुसार कि तुलसी पूजन करने से स्वर्ग और मोक्ष के जो दरवाजे हैं वो खुल जाते हैं। तुलसी के उच्चारण मात्र से ही मनुष्य के जो पाप हैं वो नष्ट हो जाते हैं और पुण्य की प्राप्ति होती है। श्राद्ध और यज्ञ जैसे धार्मिक कार्यों में तुलसी का पत्ता ही महान पुण्य देने वाला होता है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि अगर तुलसी सूखने लगती है तो वो किसका प्रतीक होता है और हरी भरी तुलसी किसका प्रतीक मानी जाती है। एक विशेष बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो tulsi ji है वो विष्णु भगवान की अत्यधिक प्रिय जो है वो मानी जाती है। इसीलिए tulsi ji की पूजा करने से भगवान विष्णु भी प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा दृष्टि भी आप पर बनी रहती है। हम सब जानते हैं कि tulsi ji का जो इस्तेमाल है वो बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाओं में भी किया जाता है और इसके बहुत सारे जो मेडिसिनल गुण हैं वो भी होते हैं। तो इसकी चर्चा हम किसी और वीडियो में विस्तार से कर लेंगे। तो आपने अक्सर कई बार देखा होगा कि जो हमारा tulsi ji का पौधा है वो मुरझाने लगता है, सूखने लगता है और बहुत ज़्यादा केयर करने के बावजूद भी, या मैं कहूँ कि पानी देने और पूरी अच्छी देखभाल करने के बावजूद भी वो पौधा जो है वो सही नहीं हो पाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि tulsi ji के पौधे का मुरझाना एक संकेत होता है। tulsi ji के पौधे का मुरझाने में किसी तरह के कष्ट आने का जो संकेत है वो माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि तुलसी जी का पौधा अगर आपका मुरझा रहा है तो आपके घरों में जो है वो कष्ट आ सकते हैं, ऐसी पौराणिक मान्यताएं हैं। इसीलिए तुलसी जी के पौधे को हमेशा हरा भरा जो है वो रखना चाहिए। और अक्सर ये देखा गया है कि जो तुलसी जी का पौधा है वो सर्दियों में इसके सूखने की जो समस्या है वो अक्सर आपको देखने को मिल जाती है। तो तुलसी जी का सर्दियों में विशेष ध्यान जो है वो रखना पड़ता है। तो तुलसी जी की आप केयर जो है वो सर्दियों में कैसे कर सकते हैं, इसका वीडियो आपको मेरे चैनल पे जो है वो मिल जाएगा। तो आपकी तुलसी जो है वो हरी भरी रहेगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा और लिंक बटन पे भी दे दूंगा। और देखिए, जब तुलसी जी सूखती है तो ऐसा माना जाता है कि संकट आने से पहले लक्ष्मी यानी तुलसी जी जो है वो चली जाती है। तो अगर आपका तुलसी जी का प्लांट सूख रहा है तो उसका सूखने से पहले ही जो है वो विशेष ध्यान आप रखिए, ताकि आपके घर में जो है वो खुशहाली बनी रहे। अब मैं बात करता हूं कि अगर तुलसी जी का पौधा अच्छा है, बहुत हेल्दी और हरा भरा है, जैसा आपको मेरा तुलसी जी का जो पौधा है वो नज़र आ रहा होगा, तो ये किस चीज़ का संकेत माना जाता है। देखिए, तुलसी जी के बहुत अधिक अच्छी ग्रोथ करने पर ऐसा माना जाता है कि जो बुध ग्रह की स्थिति होती है वो बहुत अच्छी होती है, क्योंकि जो बुध ग्रह है हरे रंग का होता है और वो पेड़ पौधों का जो कारक है वो भी माना जाता है। तो ऐसे अच्छे प्रभाव से जो पेड़ पौधे हैं वो बढ़ने लगते हैं, जबकि इसके ऊपर कोई बुरा प्रभाव आता है तो पौधे जो है हमारे मुरझाने लगते हैं। तो तुलसी जी हमारे लिए पूजनीय है। वैसे तो हम तुलसी जी का पूजन हमेशा ही करते हैं, पर तुलसी दिवस के दिन इसका खास महत्व होता है।